आज हम बात करने वाले हैं front end की, front end क्या होता है software engineering line के अंदर और ये कैसे काम करता है सारी चीज़ें डिसकस करेंगे ये इस वीडियो के कुछ important points हैं वैसे तो आपको बहुत कुछ बताऊंगा बट ये major points हैं जो आपको at least पता होना चाहिए front end development होता क्या है ये कैसे काम करता है इसको कैसे सीख सकते हैं career path क्या रहेगा career path की अगर आज आज आपने software development के अंदर front end development चूज करा है उस पे काम करना शुरू करा है तो 2-3 साल बाद में आपकी क्या position होगी 5 साल बाद में क्या बन जाओगी 10 साल बाद में करने से पहले अगर आपने इस चैनल को subscribe नहीं करा है तो वो कर लीजे अब क्यों करना है देखो इसके reason काफी सारे है अगर आप अभी study कर रहे है या फिर आप job ढूण रहे है आपको software engineer बनना है तो आपको ये चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए सब्सक्राइब कर सकते हो और अगर आपके बास job है लेकिन job साफ सब्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि मैं आपको salary structure career paths और क्या होते हैं इस वीडियो के अंदर नहीं बल्कि सारी वीडियो के अंदर जो भी topics related से होते हो software engineering हर किसी के अंदर बताता हूं और अच्छी अंदर जोब कैसे मिल सकती है वो सारी चीजे मैं आपको बताता हूं राइट तो सबसे पहला question आता है कि front-end development होता क्या है front-end term क्यों use करते हैं और कैसे होते हैं देखो एक website बनती है तो उसके अंदर काफी इतना simple नहीं होता कि हम उसको directly दिखा दें तो उसको थोड़ा सा तोड़ना मरोडना पड़ता है और तोड़ मरोड के front-end के उपर दिखाना website के उपर दिखाना ताकि लोगों को वो अराम से readable form के अंदर हो और लोग उसको पढ़ सकें वो बेसिक एक front-end development होता है अब अगर आपको मैं यह दिखा हूँ यह भी website है slides.com इसको पर जो यह content देख रहे हो आप ठीक है यह आपको front-end की वजह से दिख रहा है क्योंकि यह website अपने आप में एक front-end है इसके back-end में database होगा अब ऐसा तो है नहीं कि database से जो भी data आएगा वो ऐसा कैसा छप जाएगा और ऐसा ही होता है वो अलग form के अंदर होता है उसको अब यहां पर आने के बाद में हम उसके अंदर colors और एड़ करते हैं logical चीज़ें आड़ करते हैं काफी सारी चीज़ें बनती है तो यह होता है basically front-end आप कह सकते हो कि एक website के उपर जो भी आपको दिख रहा है वो एक front-end development होता है front-end होता है राइट और अगर आपको एक normal language के अंद्रेंड के एक daily basis के उपर एक example है नहीं आपको बताता हूं जो इंजन का ऊपर वाली बोड़ी होती है जो आपको दिखती है अच्छे अच्छी दिखती है यार यह headlight है यह इसका bumper है और यह इतना अच्छा design बना हुए वह basically front-end होता है और जो उसका engine होता है उसकी battery होती है इसकी अंद मैं इस इस दिख रही है जो आप पड़ सकते हो enjoy कर सकते हो देख सकते हो वह basically front-end होता है कहाँ कहां दिखता है जहां पर भी आप internet open कर सकते हो जहां पर वेबसाइट को use कर सकते हो चाहे वह mobile हो चाहे tablet हो चाहे computer हो laptop हो वहाँ पे front-end development होता है अच्छा अब आता एक काम कैसे क मसकते हो कि यह हमारा database है, यह server है, अब यहां से data आता है, यहां पर, आप जो data होता है, वो ऐसा नहीं होता है, इतना easy format में नहीं होता है, जहां पर दिखा दिया, वो एक अलग format में होता है, ठीक है, तो उसको हम क्या करते हैं, आप दिखाते हैं, अब दिखाते हैं, यहां से यहां तक data कैसे आया, यहां से यहां तक API किस help से data आता है, अब API किया तो उसके लिए मैंने अलग वीडियो बना रहा है, अगर आप चाहो तो देख सकते हो, but basic form में का हो तो यहां से data आता है, एक network के थूर, यहां पर data आया, और हमें frontend के उपर दिखा दिया, अब हमें कुछ data वापिस भी भेजना होता है, तो वो भी API के थूर जाता है, वो भी हम स्टोर कर देते हैं, frontend developer का काम दिखाना नहीं होता है, और भी कुछ काम होता है, माल लो कि एक Facebook के उपर आपको नई ID बनानी है, तो वो भी frontend developer का काम होता है, Google के उपर आपको एक नया user register करना है, तो भी frontend क्या करता है कि आपको सारी information उठा के collect करके जो अपनी नाम डाला है, phone number डाला है, email letters डाला है, वो सब कुछ collect करके database के अंदर store करवा देता है, ठीक है, यो basically frontend का काम होता है, frontend developer का, right, अच्छा अब देखो इस form के अंदर data आता है, जब API से database से data आता है, अब इस form के अंदर आता है, name ऐसे आएगा, age ऐसे आएगी, email address ऐसे आएगा, तो ये तो हमारे लिए रीडेवल form ह जैसे कि इमेज है, अब यहाँ पर इमेज आएगे प्रोफाइल किया, अनकि आपने facebook pad बना रखी है, अगर ऐसी image होगी तो हम तो समझ नहीं सकते हैं, हम तो image का नाम आ रहा है, तो अब इन चीज़ों को सब को handle करके, एक अच्छय format में दिखाना, वो basically frontend developer का काम होता है, right, तो अब मेरे हिसाब से आपको easily सारी चीज़ें समझ में आ गई है, कि frontend developer क्या होता है, right, अच्छा, अब frontend developer के सचार्ट कैसे कर सकते हैं, मैं कहूंगा basic से शुरू करना है, आपको सबसे पहले HTML सीखिए, HTML बहुत असान होता है, उसके अंदर कुछ बड़ी चीज़े नहीं CSS के अंदर होता है, वही सब कुछ होता है, वही for loop होते है, switch statement होती है, if else condition होती है, वही सारी चीज़े होती है, वही पढ़ो, थोड़ी बहुत CSS, थोड़ी बहुत ही होती है CSS, अब यह बोलोगे, CSS का काम तो सारा frontend developer ही करता है, और नहीं frontend developer ही करता है, frontend designer करता है basically, right, वह CSS क framework प्याना होता है, basically आपको मैं सही बताऊं तो, यह तीनों चीज़ें होते हैं, अपने आप में directly use नहीं करते हैं frontend development के लिए, इनको तो हमें basic idea होना चाहिए, JavaScript का framework होते हैं, वो होते है frontend development के लिए use करते हैं, जैसे angular हो गया, react हो गया, view हो गया, jQuery हो गयी, यह सारी चीज़ functionality दे देते हैं, जो easily build कर देते हैं अपने आप चीज़ें, यह अगर इनके साथ बनाए तो हमें बहुत time लगेगा, और यह functionality वगरा में सारी खुद बनाने होते हैं, यह बहुत सारी functionality में खुद भी देते हैं, तो यह इतिनों चीज़ें सीखने होते हैं, अब आप बोलो कि पर react के अंदर एक function बना हो है, display, तो angular के अंदर हो सकता है कि display करने के लिए show function बना हो, ठीक है, और view के अंदर visible function बना हो, मत बल तीनों का एक योगा, बस तीनों के अंदर अलग library framework के अंदर कुछ-कुछ थोड़ा-थोड़ा difference होते है, अब career path क्या होता है, यह बहुत important होते, देखो, जब हम एक छोटी company के अंदर करें, आपको बताऊँ ना, देखो, जब छोटी company में आप कुछ भी शुरू करोगे काम करना, तो सीन क्या होता है, वो आपको पहले दिन हाद भी बोल देते हैं, भाई, यह लो computer, पढ़ो अपने आप, और काम करना शुरू करो, salary front end developer बन जाओगी, front end developer आप 2 या 3 साल के से आप, सीनिर developer बन जाओगी, और 5 से 6 साल के बाद में आप lead front end developer बन जाओगी, ठीक, आप lead क्या होते हैं, यह पूरी team को lead कर रहे होता है, साता developer होते हैं, उनको instructions देते हैं, उनको बताते हैं, वह ऐसे से काम करो, ठीक है, क्योंकि आप manager से interact करते हो, client से interact करते हो, इसके बाद में आपके पास 2 option होते हैं, एक तो आप manager बन सकते हो, ठीक है, अब जब manager बनते हो ना तो आपका coding coding से बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं होता, या फिर आप front end architect बन सकते हो, architect क्या करता है, एक बहुत बढ़ा project आगया आपके उस project को अच्छे से कैसे बनाना है, कहां कौन सी file होनी ची, कैसे interact करवाना है, back end से, बहुत सारी चीज़े होते हैं, तब वो सब कुछ उसका structure बना गए देता है, ठीक है, आप वो उसके structure पर काम करते हैं, और या तो आप manager बन करता है, को coding से कुछ लेना देना नहीं है, और यहां पर जाके न, जब आप lead front end से निकल जाते हो, तो फिर आपके लिए सब का career path सेम सही हो जाते है, अब यह बन गए, अब इनसे उपर क्या होते है, उसके बाद में कंपनी में एक मालिक ही होता है, उसके बाद और कोई और नहीं होता है, ठीक है, अब CTO बन गए, और इस अब CTO बन आपको salary के साथ, company के अंदर कुछ shares भी मिल जाएं, कि यह 5% हिसा आपका, यह 100% हिसा आपका है, ऐसा भी हो सकता है, और आप फिर वही जस उसी में continue करते हो, या फिर आप एक अपना चोड़ा startup भी खोल सकते हो, जैसे कि अब बहुत बढ़िया idea आ गया, तो जैसे पूरी R&D करता है, किस country के अंदर क्या salary होती है, but यहाँ पर मैं बताओ, जो हिनोंने salary बताई होई है, तो मैं आपको सही बताओ, तो थोड़ी सी जादा salary होती है, ठीक है, तो यह कहते हैं कि अगर एक साल से बाग कम experience है, तो आपकी salary, एक साल की 3 लाक रुपे होगी, ठीक ह होती है, यहाँ पर 1-3 साल के बाद में, देखो, यह average salary है, ठीक है, अब हो सकता है कि थोड़ी R&D पुरानी हो, but मैं 6 साल से industry के अंदर काम कर रहा हूं, मैं interviews भी लेता हूं, और obviously जो यह salary follow है, इससे मेरी salary भी जादा है, और obviously मेरे clicks की भी जादा है, तो इससे थोड़ी सी ज सेलरी बन जाती है, जब आपका 10 साल से दा experience हो जाता है, तो आप manager लेवल पर आजाते हो, और तब आपकी जो salary सही बता हूं, मैं, 2-3 लाग रुपर पर मन थे, यानि कि 24-25 लाग रुपर का सपस चली जाती है salary, right, so यह था पूरा एक analysis की front end developer की job में क्या का carried options हैं, क्या क्या और कुछ confusion है तो मुझे comment box ने पूछ सकते हो, चैनल को subscribe करना, वीडियो को like करना, मत बूलेगा, bye bye, take care